नमस्कार दोस्तों, वंदे मातरम। कैसे आप सभी? उम्मीद करता हूं कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और अपनी तैयारी भी दोस्तों बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। देखिए जनरली दोस्तों कमेंट में मैं दो सवाल देख रहा हूँ, लोगों के ये दो क्वेरीज रह रही हैं कि सर पहला तो है कि सर सेट कौन सा लगाएं, और सबसे ज़्यादा सवाल यदि दोस्तों मैं पूछूं तो लोग ये कर रहे हैं कि सर प्रैक्टिस सेट में नंबर नहीं बढ़ रहा, सर कैसे बढ़ेगा। तो दोस्तों मैं आप लोगों को सबसे पहले क्लियरली ये बता देता हूं कि आप लोगों को प्रैक्टिस सेट कौन सा लगाना चाहिए। देखिए कोई मेरे को पैसा नहीं देता है, ये किसी तरीके का दोस्तों स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, उतना बड़ा भी मैं नहीं हुआ। तो फिर भी देखिए दोस्तों मैं मार्केट में बहुत सारा सेट देखा हूं, लेकिन फिर भी देखिए अब इनके जिनका मैं अभी नाम लूंगा इसके अलावा जितना भी मैंने सेट देखा है, फिर आपके मन में कोई बड़ा सा कोचिंग का नाम आए या किसी बड़े टीचर का नाम आए, उन सब में दोस्तों सबसे बेहतरीन यदि यदि मुझे प्रैक्टिस सेट लगा है तो वह दोस्तों रहमान सर का जो सेट आया है, आप देख सकते हैं विद्यासागर पब्लिकेशन का है। उन्होंने भी मुझे पैसे नहीं दिए, चिंता मत करें। तो इन सब में सबसे बेहतर है दोस्तों, झूठ नहीं बोलूंगा, मैंने ज्ञान बिंदु का सेट अभी तक नहीं देखा है, मे भी शायद आया है मार्केट में कि नहीं मुझे ये भी नहीं पता है। बाकी इनके अलावा जो अभी तक मार्केट में आज टिल डेट आज तक दोस्तों ज्ञान बिंदु को छोड़ के जितने भी प्रैक्टिस सेट मार्केट में आए हैं, चाहे अड्डा टू फोर सेवन चाहे जो भी हो, मैंने सब देखा हुआ है। और दोस्तों मैं यही पे पहुंचा हूं कि सबसे बेस्ट मुझे लगा है कि विद्यासागर पब्लिकेशन का जो रहमान सर का आया है ये है। बाकी आपकी मर्जी है, आपका पैसा आप समझिए जहां इन्वेस्ट करना चाहते करिए। दोस्तों दूसरा जो सबसे बड़ा सवाल है, दोस्तों लोगों के मन में सवाल ये बना हुआ है कि सर सेट में मेरे marks नहीं बढ़ रहे हैं। तो सबसे पहले तो दोस्तों मैं आपको इसका जवाब दूं उससे पहले मैं आपसे सवाल करना चाहता हूं कि क्या आप प्रैक्टिस सेट में नंबर ले आने के लिए पढ़ रहे हैं क्या? मुझे इस बात का जवाब दीजिए। दोस्तों देखो सवाल एक नहीं है, सवाल दोस्तों करोड़ों हैं, मतलब करोड़ भी मैं कहूं तो कम है। आप मुझे बताओ कि आप करोड़ चीजों का जवाब आप पढ़ सकते हैं क्या? इसीलिए तो दोस्तों सिलेबस बनाया गया है, जैसे डिफाइंड सिलेबस बनाया गया, जैसे आपको कह दिया गया कि टेंथ तक का ही सिलेबस से दोस्तों सवाल आएगा। पर दोस्तों गड़बड़ यह है कि यदि टेंथ तक का वो सिलेबस उठा के सवाल दे दिया ना, तो आप यकीन करिए कि आपको साठ नंबर ले आना ले आने में पसीना छूट जाएगा आपका, ठीक है ना। आपको ये भी सच्चाई बता दे रहा हूं। तो दोस्तों इस बात से एकदम बेफिक्र रहिए। कहने का मतलब है कि आपको बोल दिया टेंथ तक का लेवल का, टेंथ से ऊपर का दोस्तों नहीं देगा, उसने कह दिया है, इसका मतलब ये नहीं है कि आपको जो है मतलब एकदम आसान सवाल दे देगा या एकदम टफ दे देगा। आप देखिएगा दोस्तों चौरासी सौ पंद्रह के बाद जितना इधर भी वैकेंसी आया, मैं सबका पेपर उठा के देख रहा था, सबका सवाल जो है लगभग टेंथ लेवल का ही है, तो ऐसा नहीं कि कुछ अलग है। अब दोस्तों सवाल ये आता है कि इसमें नंबर बढ़ाए कैसे? भाई आपकी मर्जी है, आपको नंबर बढ़ाना है, जो मैं तरीका बता रहा हूं यदि इस तरीके को अपनाने से आपका नंबर बढ़ गया, आप समझिए कि प्रैक्टिस सेट अच्छा है। यदि नहीं बढ़ा तो दोस्तों उस प्रैक्टिस सेट को एकदम फेंक दीजिएगा, कोई दूसरा सेट लगाइएगा, ठीक है ना। तो सुनिए ध्यान से। तो दोस्तों सबसे पहले तो जो है प्रैक्टिस सेट के बारे में मैं ये नहीं बताऊंगा कि कैसा होना चाहिए क्या नहीं, ये सब समझदार हैं आप, आप सभी दोस्तों जानते हैं। देखिए जनरली दोस्तों आप ये कह सकते हैं कि साठ नंबर जो है सर g.k. जीएस का क्वेश्चन आ रहा है, जीएस का दोस्तों क्वेश्चन आ रहा है, एकदम इसमें तो कोई शक नहीं है, ये सभी जानते हैं।
दोस्तों इसके अलावा आप जानते हैं जो 40 गो नंबर है ना, ये जो 40 गो नंबर है, ये सर 40 गो नंबर में आप देखेंगे करंट अफेयर्स है दोस्तों, इसी में बिहार g.k को भी मैं डालूँगा दोस्तों, है ना, बिहार g.k को भी। देखिए इस बार दोस्तों शंका है, ये मैं बता रहा हूँ। अब चार सवाल कहाँ आता है आज के जमाने में, सौ, सौ, सौ नंबर के एग्जाम में दोस्तों चार गो करंट अफेयर्स सिर्फ बिहार पुलिस से पूछता है, और दोस्तों कोई बोर्ड नहीं पूछता इतना कम करंट, मुझे नहीं लगता। तो दोस्तों करंट अफेयर्स का रेशियो चार पांच से ज्यादा बढ़ेगा, ये जान जाइए। मतलब दोस्तों ये दोनों मिला करके मुझे लगता है बारह से तेरह क्वेश्चन रहेंगे आपके, ये दोस्तों बारह से तेरह क्वेश्चन रहेंगे। लेकिन दोस्तों अब करंट के लिए क्या करेंगे, तो दोस्तों करंट के लिए आप देखिएगा एडुटेरिया का जो आधा सेक्शन है, जिधर वन लाइनर है, ऑब्जेक्टिव को हटा दीजिए, फिर इस तरफ ऑन वन लाइनर है, और इस तरफ में दोस्तों खाली जैसे प्रमुख नियुक्तियाँ, नए नए जीआई टैग जो दिए गए हैं, नए नए जो स्थल दोस्तों बनाए गए हैं विश्व विरासत स्थल में, यूनेस्को में जो भी साइट मिला है, जो भी है, तो दोस्तों वो एक तरफ दिया हुआ है। प्रमुख अभ्यास भारत के दोस्तों, बहुत प्रमुख नियुक्तियां, तो ये सभी के सभी दिए हुए हैं, तो दोस्तों उसको पढ़ लीजिएगा आप। प्रमुख दिवस दोस्तों और उसके जो थीम है, विषय, तो दोस्तों ये भी इंपॉर्टेंट है। तो कहने का मतलब है आधा इधर का पूरा पढ़ के चले जाइए, जो अर्धवार्षिकी आया है आपका कल्याण हो जाएगा। मतलब दोस्तों अब उसमें पूरा तो नहीं हो पाएगा, लेकिन इसके साथ मैं आप लोगों का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, जो प्रतियोगिता दर्पण का जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप देखेंगे जो वन लाइनर दिया रहता है, सारांश उसका दिया रहता है, सार संग्रह, तो वो मैं उठा करके आप लोगों को यहाँ पर देने वाला हूँ। आप बने रहिएगा चैनल से, यदि बने रहना चाहते हैं तो टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में होगा, या Bright Publication पटना सर्च कर लीजिएगा और जुड़ जाइएगा। तो दोस्तों ये है। बाकी दोस्तों आप देख लीजिए, इसके अलावा ये तो करना, ये तो आप सभी नहीं कर रहे होंगे, इस पर ध्यान दीजिएगा। ये तो दोस्तों सब करेंगे, लेकिन आपका दोस्तों रिजल्ट ले आने में जानते हैं सबसे बड़ा योगदान रहेगा मैथ का, रीजनिंग का, हिंदी और इंग्लिश का। दोस्तों मैथ तो बनाने वाले बनाएंगे, लेकिन मुझे पता है कि आप सभी लोगों का दोस्तों मैथ उस लेवल का नहीं है, मतलब एनसीईआरटी आधारित सबका मैथ नहीं है। मैं जानता हूं कितना भी अच्छा मैथ बनाने वाला होगा, परसेंटेज बना लेगा, डिस्काउंट बना लेगा, लेकिन दोस्तों ज्योमेट्री में फंसेगा। और ज्योमेट्री का सवाल दोस्तों इसमें डेफिनेटली रहता है वो सवाल, एकदम जान जाइए आप, पक्का रहना है। सब कर लेगा दोस्तों अलजेब्रा में फंसेगा, सब कर लेगा दोस्तों पोलिनोमियल या linear equation in one variable या टू वेरिएबल दोस्तों सिंपल सवाल में फंस जाएगा, अटक के रह जाएगा। तो जो कह रहा है कि मैथ मेरा बहुत बेहतर है तो दस में से आठ ही ला सकता है, और जिसका बिल्कुल बेहतर नहीं है आप यकीन करिए कि दस में से छह नंबर ले आना पसीना छोड़ देगा एग्जाम में। रीजनिंग सब बना लेते हैं, लेकिन दोस्तों सबसे प्रमुख मैं कहूंगा तो दोस्तों हिंदी और इंग्लिश। देखिए हिंदी और इंग्लिश दोस्तों मिल करके लगभग पंद्रह से सोलह सवाल आएंगे। और दोस्तों मैं आपको ये भी बता रहा हूं कि लगभग आठ सवाल खाली अकेले हिस्ट्री का आएगा। तो मुझे लगता है हिंदी इंग्लिश को करना दोस्तों कम समय में आप वो सोलह नंबर उठा सकते हैं, जबकि हिस्ट्री में दोस्तों आपको मेहनत ज्यादा लगेगा और ये गारंटी है कि आप दोस्तों आठ नंबर नहीं उठा पाएंगे। समझ गए, अकेला हिंदी इंग्लिश में दोस्तों इस पर आप मेहनत कर देंगे तो ये जो है ना बराबरी कर लेगा ज्योग्राफी और हिस्ट्री के दोस्तों। आप वो जिसका दोनों अच्छा है ना आप उसकी तुलना कर सकते हैं, और जिसका मैथ गड़बड़ है भाई उसको तो एकदम बिल्कुल करना चाहिए, हिंदी और इंग्लिश तो एकदम कंफर्म करना चाहिए। बाकी देखिए ये जो मैंने बात करा है दोस्तों, ये सभी लोगों की दिक्कत है, मतलब लगभग सभी लोग दोस्तों देख रहे हैं कि हिंदी गड़बड़ है, मैथ गड़बड़ है, उसके बाद इंग्लिश गड़बड़ है। तो जनरली मेरे पास दोस्तों यही आता रहता है कि सर इन लोगों को अच्छा कैसे करें। तो इसको कराने के लिए मैंने एक बैच लॉन्च किया, बिल्कुल फ्री है, मतलब आप यूट्यूब पर देख सकते हैं, अभी बहुत सारा होगा तो मैं लिंक डाल दूंगा कुछ डिस्क्रिप्शन में, जहाँ पे हिंदी, मैथ, रीजनिंग और दोस्तों इसके अलावे हम लोग इंग्लिश और दोस्तों इसके अलावे भी हम कोशिश करेंगे कि करंट अफेयर्स और जितने भी कॉन्सेप्चुअल पार्ट हैं आपके, जैसे फिजिक्स है तो फिजिक्स में न्यूमेरिकल है, दो चार दो, दो तो आपका न्यूमेरिकल कंफर्म रखा हुआ है, और कुछ केमिस्ट्री का भी कॉन्सेप्चुअल पार्ट है दोस्तों, वो भी हम लोग वहाँ कवर करने वाले हैं। और सबसे बड़ी बात है दोस्तों इकोनॉमिक्स, क्योंकि इकोनॉमिक्स दोस्तों आप याद रखना कि आप बहुत अच्छा नहीं कर पाएंगे। इकोनॉमिक्स में बहुत जरूरी होता है कि कौन सा topic आपको पढ़ना है, कौन सा नहीं पढ़ना है। लूसेंट में तो इतना दोस्तों दिया हुआ, पहले में तो थोड़ा कम था, लेकिन इस बार लूसेंट में बहुत ज़्यादा कुछ दिया हुआ है। तो कहने का दोस्तों मतलब ये है कि उसमें छांटना बहुत बड़ा चैलेंज है। लेकिन दोस्तों मैं जब यहाँ पे एक महा मैराथन क्लास लूंगा ना तीन से चार घंटे का, तो उसमें आपका पूरा इकोनॉमिक्स आप समझ जाइएगा, आपको जरूरत नहीं पड़ेगा कि आप उसको पढ़िए दोबारा, ठीक है। तो इकोनॉमिक्स दोस्तों वहां से कवर हो जाता है, तो हम लोग यहाँ पे वो कवर कर रहे हैं। बाकी बहुत सारे लड़के जो इंटरेस्ट नहीं दिखा रहे, इंटरेस्ट नहीं दिखा रहे, शायद उनको लग रहा है कि हम तो एकदम परीक्षा फोड़ देंगे। भैया ये जान जाओ, नौकरी इतना आसान नहीं है। अपने देहात भाषा में कहा जाता है कि नौकरी हो जाई तो तार भगवान से भेंट हो जाई। आज के डेट में नौकरी भइल भगवान से भेंट हुईला के बराबर बा, ऐसा हमारे दोस्तों देहात में कहा जाता है। तो ये जान जाइए इतना आसान नहीं है जितना आप चुटकी बजा के ऐसे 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 सोच रहे हैं ना लेना, आपसे ज़्यादा धुरंधर बैठा हुआ है। आप यदि हिंदी मैथ में मेहनत नहीं करना चाहते हैं तो आप यकीन करिए कि जिसका आठ नंबर मैथ में आ रहा है वो दो नंबर के लिए मर रहा होगा कि नहीं कैसे मैं दस नंबर लाऊं, क्योंकि वो जानता है कि इतिहास में दोस्तों जब वो हार्ड सवाल देगा ना तो मेरे से नहीं बन पाएगा, पूरा का पूरा कितनों पढ़ लूंगा, दस में से आठ ही बना पाऊंगा, उससे ज़्यादा नहीं। लेकिन वो भी ये भी जानता है कि दस गो मैथ देगा ना तो दस में से दस हम मैथ बनाएंगे, वो जानता है। दस में दस हिंदी देगा ना तो गारंटी नहीं है दस बनाएंगे, लेकिन दोस्तों वो नौ बनाएगा। लेकिन आप क्या करिएगा, आप नहीं पढ़ेगा, ऊपर ऊपर पढ़ के जाइएगा तो थोड़ा मोड़ा तुक्का उक्का लगा करके दस गो में से हैं आप जाके पाँच गो छः गो सही कर दिए, चार गो गड़बड़ करके आइएगा, वो चार गो बना के आएगा, तो बताइए आपसे बेहतर वो करेगा कि नहीं करेगा। तो कहने का दोस्तों मतलब है, मैं बार बार चीख चीख के चिल्ला चिल्ला के यही कह रहा हूँ कि भाई मेहनत कर लो, मैथ, हिंदी, इंग्लिश दोस्तों इन सब पर मेहनत कर लो। आपको कोई नहीं बताएगा ये सब करने के लिए, सब कहेगा ऐसे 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 बचपन से तो हिंदी पढ़ रहे हैं आ जाएगा, नहीं आएगा, इतना आसान नहीं है हिंदी। तो जबकि आप पढ़िएगा तो बहुत आसान है हिंदी, लेकिन आप पढ़िएगा नहीं तो दोस्तों बहुत मुश्किल है, आपसे नहीं बनने वाला है। आप जान जाइए, अच्छा अच्छा लोग दोस्तों हिंदी की वजह से फेल होता है। बाकी जो ऐसे लड़के हैं जिनका हिंदी अच्छा है, मैथ और ये सब अच्छा है, नंबर अच्छा आ रहा है सेट में, तो एक बार आप क्या करिए, किसी अच्छे अच्छा जगह सेट लगाइए। टेक्स्ट बुक का यदि सब्सक्रिप्शन है तो टेक्स्ट बुक पे आप जाके लगा सकते हैं, बाकी यदि नहीं है तो आप किसी का भी किसी का भी सेट लगाइए, कोई जरूरत नहीं है, आप कोई भी सेट लगा सकते हैं। सेट लगाने के बाद दोस्तों अपनी समस्या को देखिए कि कहाँ पे आपका नंबर कम आ रहा है।
आप सबको ग्रुप करिए कि कौन सा फिजिक्स का है, कौन सा केमिस्ट्री का है, कितने फिजिक्स के थे, आपने कितने फिजिक्स में सही किए हैं, तुक्का उक्का लगा करके। और दोस्तों सबसे ज्यादा आप पाइएगा, मैं आपको भी कह रहा हूं कि आप सबसे ज्यादा पाइएगा यदि आपका g.k ठीक ठाक है, आप खुद पाइएगा, आप पक्का कमेंट करेंगे सर मेरा हिंदी गड़बड़ है, हिंदी गड़बड़ है सर, मैथ गड़बड़ है, इंग्लिश गड़बड़ है सर, यही होगा आपका सबका समस्या दोस्तों यही है। और सबका हल मेरा जो बूस्टर बैच चल रहा है चैनल पे वो है, आप उसको एकदम यकीन करके आप करिए। मुश्किल से डेढ़ घंटे का दोस्तों वीडियो जाता है, उससे तो ज्यादा आप किसी का इंपॉर्टेंट सवाल का वीडियो देखने में दिन भर में लगा देते हैं, फालतू का प्रैक्टिस सेट लगाने में दे देते हैं। कई लोग तो आपको सिखाते हैं दिन भर में कम से कम तीन गो प्रैक्टिस सेट लगाइए। अरे का लगाइए, पढ़ेंगे नहीं तो आपका क्या लगता है प्रैक्टिस सेट से सवाल लड़ जाएगा क्या परीक्षा में? भ्रम है भ्रम, नहीं लड़ने वाला है, नहीं लड़ने वाला है, निश्चिंत रहिए। तीन गो प्रैक्टिस सेट के बजाय आराम से भी जम के पढ़ो। एग्जाम से सात दिन पहले मैं प्रैक्टिस सेट लॉन्च करूंगा, हाँ, उसको जा करके लगाना, उसमें चार पांच को भी लगा लीजिए। एग्जाम में जाइए, मोटिवेट खुद को करके जाइए, ताकि आपका यहाँ पे मैं जो दूंगा सेट वहाँ पे सत्तर अस्सी नंबर लेके आइए और एकदम बढ़िया परफॉर्म करके आइए, ठीक है। तब जा करके दोस्तों आपका कहीं कल्याण होने वाला है, ऐसे नहीं होने वाला है। बाकी दोस्तों देखो मेरा जो बात है थोड़ा सा कड़वा है, पर दोस्तों सच है, क्या कर सकते हैं, सच कड़वा ही होता है। तो बाकी जो लोग पहली बार आए चैनल पे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है टेलीग्राम का, जरूर ज्वाइन करिए। कुछ वीडियोस का दोस्तों मैं लिंक डाल रहा हूँ, जो बूस्टर सीरीज हमारा चल रहा है, बिल्कुल फ्री है, कोई पैसा नहीं लग रहा, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है और आगे भी रहेगा जब तक आप, आपका दोस्तों एग्जाम नहीं हो जाता है। और नहीं तो भगवान से मनाइए कि 24 तारीख को आपका एग्जाम नहीं हो, 24 तारीख को मेरा सारा बात सच होगा, <laughs> उसके बाद जा करके आप जो है मेरा बात सुनिएगा बस। लेकिन गड़बड़ ये दोस्तों बहुत देर हो जाएगी, तो मैं जो कह रहा हूँ प्लीज सुनिए, दूसरे के चक्कर में मत रहिए। g.k आपको कहीं भी दोस्तों हिंदी इंग्लिश का बैच नहीं मिलेगा, g.k का जरूर मिलेगा। और g.k को ही लेकर के दोस्तों आपको डरा करके लोग अपना बैच बेचने के चक्कर में लगा हुआ है। तो दोस्तों आपको g.k के बारे में नहीं बोलेगा पढ़ने के लिए, तो दूसरा चीज के बारे में क्यों बोलेगा? लेकिन मैं तो आपसे पैसा नहीं ले रहा हूँ, तो मैं क्यों बोलूंगा कि भाई g.k पढ़ो खाली। मैं तो चाहूंगा आपका सिलेक्शन हो जाए, और सिलेक्शन के लिए दोस्तों सभी सब्जेक्ट को आपको बराबर महत्व देना पड़ेगा। ये बात को अपने जहन में डाल लीजिए, ये ध्यान रखिएगा। आपको लोग कह रहा होगा कि ये जो पढ़ लिए उसको दोबारा मत पढ़ो, सॉरी उसी को बार बार पढ़ो, बार बार पढ़ो। अरे सत्तर नंबर का तैयारी किया, सत्तर नंबर का बार बार तैयारी करेंगे पचास नंबर नहीं आएगा रे बेवकूफ। सत्तर नंबर का तैयारी कर लियो, दो तीन बार पढ़ लियो, उसके बाद खुद पे भरोसा करो और हटो, सब्जेक्ट को हटाओ, और जो नहीं पढ़े उस पर मेहनत करो, उस पर भी दस में से पांच पांच उठा के लेके आओ, समझे? तब जाकर के कहीं सिलेक्शन होगा, इसे नहीं होने वाला है। बाकी मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप समझ गए होंगे। प्रैक्टिस सेट आपको लेना है तो रहमान सर का जो अभी आया प्रैक्टिस सेट, आप चाहें तो उनको बाई कर सकते हैं, बाकी आपकी मर्जी है, आप जो भी लेना चाहे ले सकते हैं, सबका लगभग ठीक ठाक है। बाकी जो किरण का है दोस्तों कुछ ज़्यादा बल्कि है, तो मुझे लगता नहीं कि आपको पढ़ना चाहिए वो, बाकी आपकी मर्जी है दोस्तों। बाकी धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम। बाकी समझदार है दोस्तों, आप लोग समझ जाइए।